जहिंत नमस्कार मेरे सेसेनियो लाडलो लाडलीयो स्वागता आप सभी का अपनी यूटूब चैनल कमांडो केडमे में दोस्तों ये वीडियो स्पेसली ससेजीडी दो जार तेभी सोबीस के लिए बहुत सारे से बच्चे आप सभी को पता कि जो बच्चे पहली बार जाएगा या फिजिकली कटोप में छट जाएगा उन सभी को बता दू जो नेस्ट वेकेंसी दो जार तेभी सोबीस आएगी तो अगर आपने आज से तयारी नहीं की तो आप इस वेकेंसी में भी कुछ नहीं कर पाओगी और अंतिसमें पस्ता होगी इसी लिए इन्फोर्म पास इाएगी में एक इन्फोर्मिर्शन ये भी सभी के लिए कि अकेडमी में जो बच्चे आने साथ थी होते हैं क्योंत्स wrapper टेयों कि सब्सक्रिश's की करा रहे हैं इस एक अप्रेल से बेज शूरू होगा तो आप इस एक अप्रेल से 15 अप्रेल तक अकेड में भी आ सकते हैं लाट लो इसके लिए एक साल का हम बेज चलाते हैं इस पेसलिए एक साल या डेड़ साल का उस बेज को आप जोईन कर सकते हैं SSGD के लिए ओनलाइन भी एक तारिक से बेज शुरूर रहा है तो जून के महीने में जो कलेंडर आएगा SSGD उसमें 100% आपको देखने को मिलेगी ठीक है और मैं आपको बता दू इस वेकेंसी के बारे में जो नोटिपिकेशन की बात आएगे नो अक्टूबर के महीने की आएगी और सेम फरवरी 2024 में इसका पेपर सुरू होंगे फरवरी या मार्च के महीने में ये डेटे भी आपको मिलेगी 101% ठीक है तो आज से ही आपको टागेट ना अब कुछ सारे बच्चे ये भी बोलेंगे और इस वर आपको कैसे पताए वेकेंसी आएगी आएगी देखिए जो कोई भी हो इंसान आप तैयरी करने वाले हमको हमेशा positive think ही देखनी है कि हाँ इस समय जिस हिसाब से पिछली वेकेंसी आई है उसी हिसाब साई अगर आप ये सोच लोगेगी नहीं ये वेकेंसी आएगी नहीं और फिर आ गई तो तो कभी भी negative side नहीं सोचना है positive side ही सोचना है और तो positive side है वो आप पिछली नहीं मों के अनुशार देख सकते हो जिस परकार से पिछली वेकेंसी की speed चल गए उस आदार पे अगर आप देखोगे तो इस वेकेंसी का यही करम रहेगा जून के कलेंडर में यह वेकेंसी 100% आपको देखने को मिलेगी ससी के में और अक्स्टूबर नॉवंबर या दिसंबर में इसकी notification के बारे में आपको जानकारी पूरी मिलेगी और फरवरी में मार्च में इस परकार पेपर हो जाएंगे तो इसलिए हमको positive side सोचना है तो जो बच्चा SSGD के त्यारी करना चाता है जो 12th पास कर लिया है 10th पास कर लिया अकेडी में आना चाता है तो अभी आ सकता है और अगर आप online त्यारी करना चाते अकेडी में नहीं आके जे हिंद जे भारत